नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। KVS पीआरटी रिजल्ट को लेकर के लगातार पत्राचार चल रहे हैं, उसी क्रम में 29/5/2023 को एक अपडेट निकल करके आई है, उसको हम समझेंगे। परंतु उसको समझने से पहले थोड़ा सा फ्लैशबैक में आपको जाना पड़ेगा ताकि चीजें आप बेहतर समझ पाएं। पंजाब की अमनप्रीत कौर जी के द्वारा 16/5/2023 को एक पत्र लिखा गया था, जिसमें KVS की कमिश्नर को पत्र लिख करके ये बताया गया था कि जो बीएड है वो प्राथमिक में शामिल होने को लेकर के फाइनल जजमेंट माननीय सुप्रीम कोर्ट का आना भी बाकी है, इसलिए जब तक फाइनल जजमेंट नहीं आ जाता तब तक जो रिजल्ट है KVS PRT का उसको ना जारी किया जाए, ऐसा यहाँ पर रिक्वेस्ट जो है वो की गई थी। ये 16 तारीख को इनके द्वारा पत्र लिखा गया था। फिर 17 तारीख को KVS की तरफ से रिप्लाई कर दिया गया था कि जो KVS है उसने लिस्ट तैयार करके रखी है, जिसमें बीएड डिग्री होल्डर जितने भी छात्र हैं उनकी एक लिस्ट रिजल्ट की अलग तैयार करके रखी है और एक लिस्ट वो है जो कि बीएड डिग्री जिनकी नहीं है बाकी जितने भी छात्र बचते हैं उनकी तैयार करके रखी है। जैसे ही मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का जो इंस्ट्रक्शन हमें मिलता है उसके अकॉर्डिंग हम रिजल्ट जारी करेंगे। ये हो गया इनका 17 तारीख का जो फैसला था, ये देख लेंगे साइड में तारीख, तो 17 तारीख जो है उसको KVS ने रिप्लाई कर दिया था। अब 18 तारीख को क्या हुआ, 18 तारीख को फिर से जो है वो इन्हीं के द्वारा रिप्लाई किया गया कि रिस्पेक्टेड सर, जो ये मेरे द्वारा शिकायत की गई थी, please close this grievance without any proceeding. यानी कि जब आप कोई पत्र वगैरह लिखते हैं ना तो एक विंडो ओपन हो जाती है, तो उसी में ही आप चैट करते हैं ना, तो उस चैट के थ्रू इनके द्वारा लिखा गया था कि आप इसमें रिजल्ट को लेकर के कोई प्रोसीडिंग मतलब आगे ना करें, रिजल्ट ना निकालें, बेसिकली उनका ही मेन कहने का मतलब था, और इसको जो है वो क्लोज कर दें 18 तारीख को। अब आते हैं एकदम लेटेस्ट वाला NOTIFICATION 29/5/2023, जहां पर आप ऊपर देख पाएंगे केस क्लोज कर दिया गया है। अब आपको क्लियर हो गया होगा सारी चीजें कि कैसे ये आपका रिप्लाई आया है केस क्लोज का, क्लियर हो गया होगा। जो वहां पर रिक्वेस्ट की गई थी कि केस क्लोज कर दिया जाए 18 तारीख को, वो केस क्लोज किया गया है। और साथ ही में इनके द्वारा क्या कहा गया है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए कि with reference to our your grievance regarding PRT exam result, कि जैसा कि आपने जो है शिकायत की थी पीआरटी एग्जाम रिजल्ट को लेकर के, it is informed you that it was already already informed that under the recruitment for the post of PRT advertisement number दिया गया है, B.Ed candidate selection in the panel is subject to the outcome of the, यहाँ पर देखिए माननीय जोधपुर उच्च न्यायालय जो राजस्थान वाला मामला था ना उसको लेकर के जिक्र किया गया है, और साथ ही साथ माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है उसको लेकर के भी जिक्र किया गया है। एक लाइन में मैं आपको समझा देता हूं, इसमें एक कहा गया है कि जो पीआरटी परीक्षा के परिणाम में आपने शिकायत के संदर्भ में सूचित किया जाता है, आपको सूचित ये किया जाता है कि विज्ञापन के तहत जो पीआरटी का पद है उसके लिए हम आपको ऑलरेडी जो है वो सूचित कर चुके हैं कि जो बीएड पैनल है उसमें उम्मीदवार का चयन माननीय सर्वोच्च न्यायालय में जो अंतिम परिणाम होगा उसके अधीन होगा, और जो जोधपुर उच्च न्यायालय राजस्थान वाला दिनांक 25/11/2021 वाला पारित निर्णय है उस पर निर्णय माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो है वो पेंडिंग है। Further, it is informed that the process of examination work for the desired post is in progress. और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि आगे ये भी सूचित किया जाता है कि जो वांछित पद हैं पीआरटी के, उसके लिए परीक्षा कार्य की प्रक्रिया जो है अभी प्रगति में है, यानी कि अभी प्रोसेसिंग में चल रहा है। ये चीज यहाँ पर इन्होंने कही है। आपको देख रहे हैं कैसे एक रिप्लाई में कहा गया था कि बिना बीएड के लिस्ट तैयार अलग कर ली गई, यहाँ पर बात की जा रही प्रोसेस की। कुल मिलाकर इतना केवल समझ लीजिए कि रिजल्ट जब भी आपका आएगा, या तो नीचे क्लियर लिखा रहेगा माननीय जो सुप्रीम कोर्ट है उसके रिजल्ट के अधीन है, या तो फिर आपका जो रिजल्ट है जब तक ये फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता तब तक जो है आपका इस तरीके से पेंडिंग रहेगा। दो ही यहाँ पर जो कंडीशन है वो निकल करके आ रही है। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। सारी चीजें हमने बहुत ही डिटेल में आपको समझाई है। फिर भी अगर आपको कोई प्रश्न हो कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।